और बताने जा रही हूं नेक्स्ट पॉइंट बास्टिंग यह भी हैंड स्टीच है इसको हमें फैब्रिक को इस तरह से फोल्ड करके लेना है और यहां से स्टीच लगाना है इस तरह से यह होगा बास्टिंग यानि कि जितना गयाप यहां पर होता है बताती हूं जितना यह स्टीच का गयाप है उतना ही यह खाली गयाप आना चाहिए यानि कि स्टेट पूरा ऐसी एक ही लाइनिंग में हमको बास्टिंग स्टीच लेना है सेम करना है पूरा और साइड फिनिश करना है फोल्ड करके सब्मिशन के लिए इस तरह से अन फिनिश नहीं दिखना है ठीक है यह यह आता है दोनों साइड से सेम दिखाई देता है ठीक है